बाई और बेहनों इस वार के चुनाव दोस्पस्ट धाराओं के बीच का चुनाव एक तरफ इमानदार चौकिदार है और दूसरी तरफ दागदार ही दागदार है एक तरफ आतन को करारा जवाब देने वाली सरकार है और दूसरी तरफ पाकिस्तान के परुष पैरोकार यहां दिखते हैं जब बाला कोट बाला कोट में हमारे सबुतों ने आतंकियों को घर में गुष करके मारा जब आतंकियों को बाला कोट में घर में गुष करके मारा आपको खुशी हुई कि नहीं हुई आपका मासा घर्म से उंचा हुआ कि नहीं हुआ आपका सिना चोड़ा हो गया कि नहीं हो गया लेकिन जैसे ही बाला कोट में घुष करके हमारे जमार वापिस आए तो रोना किसको चाहिए था चिलना किसको जरूरी था लेकिन रोना कौन किया शुरूर है हमारे ही लोग चिलने लगे रोने लगे अरे चोड़ वहां पहुटी है और दर्द तुम्हें क्यों हो रहा जितना दर्द इस्लामाबाद में हुआ लाहोर में हुआ रावल कुण्डी में हुआ उससे भी ज्यादा दर्द ये कॉल को ता मैं बैटी दीदी को हुआ मोदी ने क्यों किया मोदी सबूत दे मोदी को आपिंगों के साथ एता नहीं करना चाहिए बाई और बैनों मोदी ने जो वो किया क्या थिक किया गए नहीं किया सही किया कि नहीं किया जोगी दार्येट श्कर के वहां मारा आपको अच्छा लगा गे नहीं लगा आ कि ये मेरा निर्णे आपको मंजूर है आपको पुसंद है आपको गर्ब हुआ लेकिन वीजी को ये पुसंद नहीं आया और नहीं ये महा मिलावट के उनके साथियों को ये रास आया ये सभी महा मिलावटी इतना जोड़ जोड़ से रोए कि पाकिस्तान में हीरो बन गए वहां के मिडिया में छागए जात्यों एक कैसा भारत चाहते हैं इनकी मनसा बिल्गुल साब होती जा रही है दिल्ली में जब रूपीय की रिमोट वाली सरकार थी तब आये दिल आतंगवादी हमले होते थे लेगी दिलोंने कभी भी हमारे वीरों को खुली ठूटू में दी अब वो इनकी आतंग परफ्दीती ऐसी हो गई है कि खुले आम हमारे सुरक्षावरों के सहीनिकों के खिलाब यह अनाप सनाप बयान बाजी कर रहे हैं कि कल कॉंग्रेस ने एक दकोसला पत्र जारी किया इस दकोसला पत्र में कॉंग्रेस देश के सुरक्षावरों का मनोबल तोड़ने के उनके होसले को चूर चूर करने का खलाम किया साथ्यों कॉंग्रेस ने कहा है वो जम्मू कश्पीर और हिंसाम रभावेद दूसरी जगों पर हमारे सुरक्षावरों को जो एक विशेद अधिकार मिला है उसको हटा देंगे यानि कॉंग्रेस से हमारे भी जबानों को आतंकियों और पत्थरवाजों के सामने लाचार करने उनके हाथ बामने की साधिस रखती है यह कैसी सोच है